भारत सरकार की ओर से दिव्यांगों को उपकरन वितरन करने के लिए कई तरह की योजनाय चलाई जा रहे हैं दिव्यांगों को सरकार की योजनाओं कलाब पहुचाने के लिए अलग-अलग समाजिक संगठन के साथ रेड क्रॉस सोसाइटी की ओर से निश्यलक पंजी करन शिविर लगाय जा रहे हैं भारत सरकार के दिव्यांगों को मदद पहुचाने वाली इस योशना के तहट आज फरीदाबाद के बल्लब गड़ में एक शिविर का आईजन किया गया जिसमें खरियाना के कैबिनेट मंत्री मूलचन शर्मा भी शिर्कत करने पहुचे इस दोरान बड़ी संख्या में दिव्यांगों ने कारिक्रम में शिर्कत की और सरकार की योशनाओं का लाब उठाया और जो संस्थां जो प्राविट है जैसे राइस्थान है अजर्वाल से वस्त और दूसरी संस्थां जो हमारे MP साहब इंके साथ 14 ता समाथ से भी है कि अब यह सब लगे हैं मैं इनके इस बात के दिर्माद कर दोगा जिनकों को साहरा नेम का साहरा देने का कारिये हम सब लोग लगे हुए और राइट को से तरफ देड़ महीने के बाद आएंगे और देड़ महीने के बाद अपने जो सपने साकार करेंगे कि आम आदमे को चलना है जो नहीं गूम ने सकता बैटे सकता साइकल है कि सबसक्रै कि आपने लिए लोग सब करते हैं अपने लिए परचट के लिए काम करें और इसी तरह से हमारे केंद्व परदेश की सरकार इस तरह के कारिये में लगी हुई है मैं इस कारिकरम का सयोजक हूं और मुझे बताते में बड़ा हर्स हो रहा है कि हमारे जिला उपायुक्त जितेंदर यादव जी के मारदर्शन के अंदर जिला र हमारे तिगाओं के अंदर विधायक हसाब हैं हमारे बहुत से विभिन अफदी समाज के अंदर हम लोगों का ये च्छे दिवसीय केम्प लगा जो आयोजन किया जा रहा है मैं आप सभी को बताना चाहूंगा उद्देश से बड़ा इसपष्ट है सरकार के दोरा बहुत सरी सामाजी के द्वारा विधिवत इसका उद्गाटन किया गया था और यहां पर आज देख रहे हैं कि करीबन 200-300 लोग अभी यहां पर उपस्तित हैं पूरे दिन यह कैम्प चलने वाला है और उनका जाच माप सिविर के अंदर उन लोगों का पूरा डाटा इखटा किया जा उसको आज बल्लमगड में यहां पर देखने को मिला है जहां पर दिव्यांग जनों को करण वित्रित करने का एक सिविर आयोजन किया गया था और उसमें निसुल्क पंजीकरन सह परिक्षा सिविर का आयोजन यहां पर किया गया था ताकि ऐसे लोगों को मदद मिल सके ऐसे कि रेड़ क्रोस सुसाइटी के और से जो अधिकारी गंड से वो यहां पर पहुंचे और उनकी और से यह सिविर कायवजन किया गया है लोग यहां पर बढ़ चटकर जो है इससा ले रहे हैं क्या कुछ मदद दी जा रहे हैं यहां पर क्या कुछ कहना चाहेंगे आप सरकार के करा लिया क्या कुछ मांगा जाता इसमें रिश्टेशन के लिए और क्या कुछ आपको साहता परदान की जाएगी सरकार के लिए आधार कार्ड हैंडिकेप साइटिफिकेट और फैमली आईडी रासन कार्ड यह सब हाइट डोकुमेंट्स लिए जाओं तो इनके और से कहा अगया है क्या कुछ आपको करन के तौर पर या क्या कुछ मदद दी जाएगी तो प्राइस साइकल की बोल रहे हैं लिप तो दियो जिकागे आगे वारे अपसर जाने तो बिल्कुल देखिए यह योजना के तहर्त सवरीदावाद में यह जो योजना है चलाई जा रहे हैं चौबिस मई को अंगर सेन भवन में इस तरह का सिवर लगाया गया है फिर पच्चिस मई चबिस सटाई जटाई के तमाम जो दिन हैं इनके अलग-अलग सेंटरों में जो निसुल्क सिवर लगाया जाएंगे उसमें रिजिश्टेशन कराने के बाद जो है साहिता परदान क जाएगे और उसके बाद कहीं जो यह सरकार के और से जो योजनाय चलाए जा रही है इसका लोग लाब उठा रहे हैं और ऐसे में जो भारस सरकार की और से जो योजनाय हैं उसमें दिव्यांगों को उपकरन बित्रित करना हो या फिर अलग-अलग साहिता दी जाएं उसको लेकर जो है इस तरह के सीविर आयजन किये गए तैं यहां पर जो है हरियाना के केविनेट मंत्री बुल्चन सर्मा पहुचे थे और उन्होंने यहां पर लोगों से बाचीच की पूछा उनका हाल चाल जाना और यदी कोई समस्या आती है तो उनसे संपर्ग साधने की बात क पहुचे थे या फिर कहेंगी अगर सेन समाज की और से भी जो लोग यहां पर पहुचे थे उनकी मदद से इसकेंद्र को जो है चलाया जा रहा है ऐसे में बुल्चन सर्मा ने साथ तोर पर कहा कि लोगों के सहायता से ही इस तरह के आयोजन किये जाते हैं और समाज का साथ इस तरह के लोगों को आगे लाने और इनके उत्थान के लिए कारगर सिद्धोगा सही योगी राकेश के साथ संदीब गोले